अस्सलाम वालेकुम डियर फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं आज का lecture number nine part number two. तो जो लेक्चर नंबर नाइन का पार्ट नंबर टू है वो कंटिन्यूशन ही है हमारे लास्ट चैप्टर की, जिसमें हम डिस्कस कर रहे थे Arab Palestine Israel conflict. तो लास्ट लेक्चर में हमने डिटेल से कवर किया था historical background of Israel and Palestine. तो आज हम डिस्कवर करेंगे कि ओटोमन अंपायर के डिसोल्यूशन के करीब किस तरह ज्यूज़ ने अपने आप को रिवाइव करवाया। तो REVIVAL OF JEWS में जो सबसे बड़ा रोल प्ले किया वो थियोडोर हर्ज़ल ने प्ले किया। तो आइए REVIVAL OF JEWS को कवर करते हैं। Theodor Herzl was a founder of political form of Zionism, a movement to establish a Jewish homeland. His pamphlet, The Jewish State, 1986, proposed that the Jewish question was a political question to be settled by a World Council of Nations. तो जी थियोडोर हर्ज़ल जो कि एक ज्यूइश था और फाउंडर था पॉलिटिकल फॉर्म ऑफ ज़ायोनिज़्म का, उसने एक मूवमेंट जो है वो स्टार्ट की कि ज्यूज़ जो हैं वो एंटाइटल्ड हैं, उनको हक है कि वो अपनी एक होमलैंड जो है उसको रिवाइव करें या इस्टेब्लिश करें। उन्होंने 1896 में एक पैम्फलेट जो है वो पब्लिश किया द ज्यूइश स्टेट के नाम से कि ज्यूज़ जो हैं वो एक नेशन हैं और एक नेशन होने के नाते हमें एक सेपरेट होमलैंड की डिमांड करनी है और जो सेपरेट होमलैंड है वो दुनिया ने हमें एंटाइटल करना है। He organized a World Conference of Zionists that met in the Switzerland and became first president of the World Zionist Organization. तो उन्होंने ऑर्गेनाइज करवाई एक कांग्रेस जिसका नाम था वर्ल्ड कांग्रेस ऑफ ज़ायनिस्ट, जो कि स्विट्ज़रलैंड में इस्टेब्लिश हुई और ये उस कांग्रेस के बानी बने। He believed that the Jews possessed nationality and all were missing a nation with the political structure of their own. तो वो ये चाहते थे कि हम लोग जो हैं, जो ज्यूज़ हैं, वो एक नेशन है, तो एक नेशन होने के नाते हमारा भी अपना एक पॉलिटिकल स्ट्रक्चर होना चाहिए, हमारा भी एक अपना इकोनॉमिक स्ट्रक्चर होना चाहिए, हमारा भी अपना एक रिलीजियस स्ट्रक्चर होना चाहिए। His ideas met with the enthusiasm by the Jewish masses who considered him to be the modern Moses. तो उनके इस आइडिया ने जो ज्यूज़ लोग थे उनमें एक नया जज्बा जो है वो पैदा किया और उनको कंसीडर किया गया एक नया मसीहा।
जिस तरह हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने इनकी जो ग्लोरी है उसको रिवाइव करवाया, इनको इजिप्ट से हिजरत करवा कर इज़राइली जो लैंड है वहाँ पर मुंतकिल किया। तो ये जो सारी स्टोरी है, जो सारी टाइमलाइन है, वो मैंने आपको लास्ट लेक्चर में बड़ी डिटेल से कवर करवाई थी। In his book, The Jewish State, he outlined the reason for the Jewish people to leave Europe should they desire either for Argentina or for their historic homeland Palestine, which he seemed to prefer. तो उन्होंने उस टाइम पर प्रपोज किया कि तमाम लोगों को, जो ज्यूइश लोग हैं, उनको यूरोप से निकलना है और अपने लिए एक आज़ाद मुल्क जो है उसके लिए जिद्दोजहद करनी है, उसको लेने के लिए जिद्दोजहद करनी है। या तो हमें अर्जेंटीना की तरफ जाना चाहिए या हमें अपना जो एंसेस्ट्रल होमलैंड है पैलेस्टाइन, जो लैंड ऑफ इसराइल है, वहाँ पर हिजरत कर लेनी चाहिए। और उन्होंने जो सेकंड ऑप्शन है उसको प्रेफर किया। तो जी जो हमारा नेक्स्ट पॉइंट है वो है AL NAKBA, the Balfour Declaration. ये भी एक पूरी टाइमलाइन है कि कैसे ज्यूज़ को सेटल करवाया गया in the land of Israel. In 1799, during the French invasion of the Arab world, Napoleon issued a proclamation offering Palestine as a homeland to Jews under France protection. This was also a way to establish a French presence in the region. Napoleon's vision of a Jewish state in the Middle East did not materialize at the time, but nor did it die. In the late 19th century, the plan was revived by the British. तो जी AL NAKBA का आगाज़ होता है 1799 से कि जब नेपोलियन जो था वो South America, North America, Europe और दुनिया के तमाम ऐसे इलाकों में जहाँ पर उसकी पहुँच हो सकती थी तो वो वहाँ पर इन्वेजन कर रहा था और मिडल ईस्ट भी उस रेंज में आता था। तो उसने ज्यूज़ को प्रॉमिस किया कि मैं तुम लोगों को सेटल करूँगा तुम्हारे एंसेस्ट्रल होमलैंड में। बट उसका ये जो विजन था कि ज्यूज़ लोगों को सेटल करना है उनके एंसेस्ट्रल होमलैंड में, तो यहाँ से जो ज्यूज़ सेटलमेंट है in the land of Israel वो ग्रेजुअली स्टार्ट होना शुरू हुई। और इसी तरह नाइनटीन सेंचुरी में ये जो प्लान था वो रिवाइव किया गया by the British. Following the collapse of the Ottoman Empire after World War I and the establishment of Palestine Mandate, the British colonial power began implementing its plan of creating a Jewish state on Palestine land. तो जैसे ही Ottoman Empire World War One के बाद डिसॉल्व हुआ तो जो ब्रिटेन था उसने अपने इस प्लान की तौसीक करना शुरू कर दी।
At the same time, the Zionist movement was lobbying Western powers to support the mass migration of Jews to Palestine and recognize a Jewish claim to the land. और उसी के साथ साथ जो ज़ायनिस्ट मूवमेंट थी वो लॉबिंग कर रही थी वेस्टर्न पावर्स को, उनको सपोर्ट कर रही थी कि आप जो हैं, जो मास माइग्रेशन ऑफ ज्यूज है फ्रॉम यूरोप, उसको सपोर्ट करें और इस बात की तौसीक करें कि ज्यूज जो हैं वो इस इलाके के हकदार हैं। In 1917, the Balfour Declaration declared British support for a national home for the Jewish people in Palestine. The declaration was made in a letter written by Britain's then Foreign Secretary Arthur James Balfour to Baron Rothschild, a leader of the British Zionist movement. The letter was endorsed by the Britain's then Prime Minister David Lloyd George, who became a Zionist in 1915. तो 1917 में बेलफोर डिक्लेरेशन साइन हुआ जिसमें ब्रिटेन ने इस बात को रिकॉग्नाइज किया कि जो ज्यूश लोग हैं वो एंटाइटल्ड हैं एक नेशनल होमलैंड के in the land of Israel. तो ये जो डिक्लेरेशन थी उसको लिखा गया Britain foreign secretary Arthur James Balfour की जानिब से to the leader of British Zionist movement Baron Rothschild. और इस लेटर को एंडोर्स किया ब्रिटिश प्राइम मिनिस्टर ने जो कि खुद एक ज़ायनिस्ट थे। ये जो लेटर था उसमें लिखा गया कि ब्रिटेन जो है वो अपनी तरफ से बेहतरीन कोशिश जो है वो जारी रखेगा इज़राइलियों को, ज्यूश लोगों को उनका होमलैंड दिलवाने के लिए। तो ये जो थी वो ज़ायनिस्ट लोगों के लिए एक बेहतरीन विक्ट्री थी। The pledge is generally viewed as one of the main catalyst of Nakba, the ethnic cleansing of Palestine. तो यहाँ से जी AL NAKBA की प्रॉपरली शुरुआत हुई और इसी टाइमलाइन से जो पैलेस्टीनियन लोग हैं उनकी एथनिक क्लेंजिंग भी स्टार्ट हुई। The so-called mandate system was set up by Allied powers, a form of colonialism and occupation. The system transferred the rule from the territories that was previously controlled by the powers defeated in war. Germany, Austria-Hungary, Ottoman Empire. तो आपको पता है कि उस टाइम का जो पैलेस्टाइन था या जो ये लैंड ऑफ इसराइल थी वो ऑटोमन एम्पायर के अंडर थी। तो यहाँ पर जो ब्रिटेन थे उन्होंने एक पैलेस्टाइन मैंडेट जो है उसको इस्टेब्लिश किया, मीन्स कि इन्होंने ट्रांसफ़र की टेरिटरीज जो कि ऑटोमन एम्पायर के अंडर थी to the allied powers. Means के वर्ल्ड वॉर वन में दो पावर्स थी, एक एलाइड पावर्स थी, जो एलाइड पावर्स थी उनमें ब्रिटेन था, फ्रांस था, इटली था, और जो सेंट्रल पावर्स थी वो थी Ottoman Empire, Austria Hungary and Germany.
Upon the start of mandate, the British began to facilitate the immigration of European Jews to Palestine. तो जैसे ही ये मैंडेट ट्रांसफ़र हुआ to the Allied powers, mostly to Britain, तो उन्होंने यूरोप से तमाम ज्यूज़ को सेटल करना शुरू किया पैलेस्टाइन में। Between 1922 and 1935, the Jews population rose from 9% to 27% of total population. तो इस मैंडेट के तहत जो ज्यूज़ की पॉपुलेशन थी इन द पैलेस्टाइन वो बढ़ी from 1922 to 1935 9% to 27%. Ultimately the British mandate was set up in such a way to equip Jews with the tools of self rule at the expense of Palestinian Arab. तो इस मैंडेट सिस्टम ने ना सिर्फ उन लोगों को सेटल किया बल्कि उनको कुछ ऐसे टूल्स से फैसिलिटेट किया कि वो अपना जो है वहाँ पर पॉलिटिकल स्ट्रक्चर जो है उसको डेवलप कर सकते हैं और बहुत सारी भी इक्विपमेंट्स थी जो कि उनको दी गई पॉलिटिकली, इकोनॉमिकली, सोशली, जिसका सारा का सारा नुकसान पैलेस्टीनियंस को उठाना पड़ा। अब जी आपके सामने एक इमेज है जिसमें कैटेगोरिकली डिवीजन जो है वो हमें सामने नज़र आती है कि आज का जो इसराइल है और नाइनटीन ट्वेंटीज़ का जो इसराइल है उसमें कितना फ़र्क है। अभी मैं आपको आगे आने वाले लेक्चर में एक और मैप जो है वो शो करवाऊंगा तो आपको समझ लग जाएगी। आज जो ट्रांस जॉर्डन का इलाका है, कुछ सीरिया का इलाका है, कुछ इजिप्ट का इलाका है, वो सारे का सारा ज्यूज़ के अंडर है और 1922 में ये लैंड जो थी वो डिवाइड की गई ज्यूज़ में और पैलेस्टीनियंस में। मींस के दोनों जो थे वो हकदार थे इस लैंड के और उन्होंने पीसफुली को एग्जिस्टेंस करनी थी। बट चूँकि जो जूस थे वो इतना ज़्यादा एम्पावर होते चले गए पिछली एक सदी में कि उन्होंने बहुत सी जो अरब टेरिटरी है उन पर भी इन्वेजन स्टार्ट कर दी। देन उसके बाद है जी Holocaust. The Holocaust was a genocide of European Jews during World War II. Between 1941 and 1945, Nazi Germany and its collaborators systematically murdered some 6 million Jews across German-occupied Europe, around two-thirds of Europe's Jewish population. The anti-Semitism was the foundation of Holocaust. The anti-Semitism was the basic tenet of Nazi ideology, which also widespread throughout Europe. The persecution of the Jews compelled them to find their separate homeland. तो जी बेलफोर डिक्लेरेशन जब हुई तो जो ज्यूज़ आना चाहते थे, सेटल होना चाहते थे अपने एंसेस्ट्रल होमलैंड में, तो वो आए। बट जैसे ही वर्ल्ड वॉर टू हुई और हमने हिटलर की जो आइडियोलॉजी थी, ज्यूज़ की जो रेस है उसकी जेनोसाइड की, तो तकरीबन सिक्स मिलियन जो ज्यूज़ थे वो कंपेल हुए, वो मजबूर हुए और उन्होंने यूरोप छोड़ा और वो आकर अपने एंसेस्ट्रल होमलैंड में सेटल हो गए। अब अगर ये चीज़ देखी जाए तो यहाँ पर एक क्रिटिकल एनालिसिस बनता है कि मुसलमान जो हैं वो मोस्टली उन्होंने कॉमन ओपिनियन ये है कि हम हिटलर को हीरो मानते हैं कि उसने ज्यूज़ की जेनोसाइड की, बट उसके जो कंसिक्वेंसेस हैं वो ये हुए कि तमाम ज्यूज़ जो हैं वो यूरोप से इकट्ठे हुए और वो जाकर पैलेस्टीन में सेटल हो गए। देन होलोकॉस्ट के बाद रेजोल्यूशन आई, resolution number 181। In 1947, the United Nations adopted Resolution 181 known as Partition Plan, which sought to divide the British Mandate of Palestine into Arab and Jewish state. On May 1498, the State of Israel was created, sparking the First Arab War. तो जी रेजोल्यूशन 181 आई और उस रेजोल्यूशन में एक पार्टीशन प्लान जो है वो अडॉप्ट किया गया और ज्यूज़ को यूएन की जानिब से उनका जो होमलैंड है उनको अता किया गया। तो जैसे ही ये रेजोल्यूशन पास हुई, ज्यूज़ की सेटलमेंट हुई, उनको उनकी लैंड हासिल हो गई, तो यहाँ से फिर फर्स्ट अरब वॉर जो है वो स्टार्ट हुई। अब मैं आपको मैप से शो करवाता हूँ कि किस तरह इस लैंड की डिवीज़न की गई। तो जो ब्लू कलर में डिनोट हो रहा है वो है ज्यूइश स्टेट और जो ऑरेंज कलर से डिनोटेड है वो है अरब स्टेट। और अगर आप आजकल का नक्शा देखें तो ये बिल्कुल एक मुख्तलिफ पिक्चर जो है वो प्रेजेंट करता है।